से कहा था कि आज के दिन में पांचों टी मैच कवर करूंगा, सेम वही चीज किया। अभी तक का तीन टी के मैचेस के रिजल्ट आ चुके हैं, उसमें से दो मैचेस तो मैंने आपको काफी अच्छा क्लीन स्वीप कराया। एक मैच हमारा मिनी जीएल तक का गया और एक मैच हमारा प्रॉफिटेबल गया, यानी कि कोई लॉस भी नहीं हुआ, थोड़ा सा फायदा ही हुआ। सुबह का वुमेन्स का मैच भी हमारा अल्ट्रा मेगा क्लीन स्वीप हुआ था। सुबह का एक और मैच मैंने कवर किया था, वो मैच भी हमारा काफी अच्छा क्लीन स्वीप हुआ। आज एक बार फिर से आखिरी मैच हंगरी और तुर्की के बीच होने वाले मैच के बारे में बात करेंगे। हर एक प्लेयर का सारा इंफॉर्मेशन, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी खिलाएगा, कौन कितने और बॉल करके देने वाला है, सभी चीजों के ऊपर देखेंगे। 11 प्लेयर्स कैसे लेने होंगे, दो रिस्की प्लेयर रहेंगे जिसके ऊपर मैं रिस्क लेने वाला हूं। उससे पहले अगर आप मेरे टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो, मेरे टीम से खेलना चाह रहे हो, तो उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी भी, आसान भी, एकदम फ्री भी रहने वाला है। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है, तो फ्री की चीज को बिल्कुल ही मिस मत करना। सबसे पहले ये जो मैच होने वाला है, मुझे लगता है कि हंगरी की टीम के जीतने के 95% के करीब चांस है। पूरा का पूरा फोकस जो आपको हंगरी के प्लेयर्स को करके चलने की कोशिश करना है। ये जो मैच होने वाला है, ये आपको कैरतामा के ओवर के स्टेडियम पर होने वाला है। यहाँ पर आर्टिफिशियल पिच का यूज बिल्कुल भी नहीं किया गया, यानी कि यहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम होगा, रन काफी तेजी से बनेंगे। हंगरी की टीम ने सीजन के पहले मैच में अपने 173 रन बनाया हुआ है, जो कि बिल्कुल भी आम बात नहीं है, काफी रेयर है 10 ओवर के मैच में। वहीं सामने तुर्की की टीम ने 10 ओवर खेल करके सिर्फ इक्यावन रन बनाए और इस सीजन की सबसे कमजोर टीम है तुर्की। तुर्की के पास इतने अच्छे बल्लेबाज भी नहीं है, इतने अच्छे बॉलर भी नहीं है। तुर्की के पास सिर्फ दो ही अच्छे बल्लेबाज और बॉलर है, सिर्फ दो। कौन से? पहला नाम रहेगा जिसका नाम मैं आपको कहूंगा आई इलेक्का, क्योंकि ये एक ऐसा बल्लेबाज है जो कि टी के मैच में काफी रेयर बल्लेबाज है, काफी टेक्निकल बल्लेबाज है, कभी भी आपको तेजी से रन बना करके दे सकता है और जिस दिन इसका दिन होगा ना, अकेले आपको 80-90 रन बना करके दे देगा। काफी अच्छा बल्लेबाज है, पहले मैच में फ्लॉप भी हुआ, आपके मैच चलने के पूरे चांस है। दूसरा अच्छा प्लेयर एम ओज तुर्क, जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर 5 पे आ जाएगा, बॉलिंग से भी आपको 2 ओवर पूरा करेगा, यानी कि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीजों में अव्वल दर्जे का प्लेयर है। कभी-कभी आपको तेजी से 30-40 रन 10-20 बॉल पे ही बना करके दे देगा, प्लस बॉलिंग से भी 2 ओवर पूरा करेगा। ये दोनों वो प्लेयर है ना जो कि तुर्की की तरफ से है और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ये दोनों काफी भयानक प्लेयर है, काफी रेयर प्लेयर है, काफी अच्छे प्लेयर, टी के स्पेशलिस्ट प्लेयर है। बाकी जो 9 प्लेयर है ना तुर्की के पास, वो कोई इतने खास नहीं है, तो 2 प्लेयर के दम का कोई टीम मैच नहीं जीत सकती। अगर मैं हंगरी की टीम की बात करें, सबसे पहला नाम आएगा एस रसिक बिन हमीद।
जो कि इस समय बल्लेबाजी में पांचवें पे आ रहा है। मेनली जो है ना ओपनर है। अगर ये बल्लेबाजी में आपको लग रहा है कि ओपनर आएगा, बॉलिंग से दो ओवर पूरा करेगा, तो समझ जाना कि 200 प्लस पॉइंट्स ला करके जाने वाला है, क्योंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीजों में रेयर नहीं, दोनों ही चीजों में बादशाह प्लेयर है। बल्लेबाजी में कभी भी 100 प्लस रन बना सकता है, लेकिन इस समय इसका बल्लेबाजी क्रम काफी नीचे रखा गया। पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आया और सिर्फ और सिर्फ इसने दो या तीन बॉल फेंका, दो बॉल फेंका और देख सकते हो इतना कम मौका मिलने पे इसने 68 पॉइंट्स दिला दिया। पांचवें नंबर पे आया है ना, ओवर भी नहीं बचे थे और एक बॉल, एक ओवर बॉल भी नहीं किया, सिर्फ दो बॉल किया। क्या कमाल का परफॉर्म किया हुआ है, क्योंकि दो कैच भी मिला हुआ है। तो रसिक बिन वो प्लेयर है जो कि कभी भी आपको 200 पॉइंट्स भी दिला सकता है, सिर्फ और सिर्फ मौका मिलने की देरी है। चांस इज किंग, ध्यान रखना। बल्लेबाजी ऑप्शन है एल दू प्लॉय, जो कि बल्लेबाजी में ओपनर आया, बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा किया, पहले मैच में पूरा इसी को मौका दिया और हमारी टीम में कैप भी था। कई सारे लोग इसको कैप बना करके नहीं आए थे, वो लोग तो इतनी बुरी तरीके से हारे, इतनी बुरी तरीके से कि 200-300 पॉइंट्स पीछे रह गए हमसे। तो इतने ज्यादा पॉइंट्स लाए ना, बल्लेबाजी में भी इसने 93 रन बनाए, वो भी देख सकते हो कितनी कम बॉल पे, 27 बॉल पे। अब बॉलिंग से भी इसने दो ओवर करके इसको 3 विकेट भी मिले और दो कैच भी पकड़ा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो इसने ना किया हो। तो बल्लेबाजी में भी ओपनर आया, बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा किया। और अब के मैच से हो सकता है कि सामने इतनी कमजोर टीम है ना कि हंगरी की टीम पूरा एक्सपेरिमेंट कर जाए। पूरा एक्सपेरिमेंट मैं क्यों कह रहा हूं, अब एक्सपेरिमेंट में क्या कर सकते हैं इनकी टीम और से किसने बल्लेबाजी में ओपनर आया, वी रविंद्रन और एल्दू प्लॉय। वी रविंद्रन जो कि इस समय हंगरी की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में ओपनर आया, पहले मैच में 20 बॉल पे 46 रन बनाया। तो ये दोनों जो ओपनर आए सीधे सीधे इन दोनों को बल्लेबाजी में नीचे कर देंगे। एक्सपेरिमेंट में कर ये सकते हैं कि दी अकबर हो गया, इसको पहले मैच में कोई मौका नहीं मिला है ना। सीधे सीधे मैं एक्सपेरिमेंट पे क्या किया जा सकता है ये मैं आपको क्लियर कर रहा हूं। दी अकबर को पहले मैच में कुछ भी नहीं मिला, ना बल्लेबाजी ना गेंदबाजी, तो हो सकता है कि इसको बल्लेबाजी में ऊपर कर दे, है ना। एम भाईजी जो कि मेनली बल्लेबाजी में ओपनर बल्लेबाज है, लेकिन इसका बल्लेबाजी क्रम नंबर सिक्स पे रखा गया और एज अ विकेट कीपर खिलाया गया। तो पहले मैच में भाईजी को भी मौका नहीं मिला। भाईजी बिल्कुल भी कमजोर प्लेयर नहीं है, पहले मैच में फ्लॉप है, लेकिन इसको कमजोर मत समझना। ये एक ऐसा प्लेयर है जो कि सिक्सर किंग प्लेयर है, जब भी इसको बल्लेबाजी में मौका मिलेगा आपको 70-80 रन आसानी से बना करके दे सकता है। तो भाईजी का रिकॉर्ड काफी अच्छा है। दी अकबर हो गया, एम भाईजी हो गया, इन लोग को मौका दिया जा सकता है। हो ये भी सकता है कि रसिक बिन जिसको पहले मैच में बल्लेबाजी में पांचवें पे भेजा गया, इसको ओपनर भेजते हैं। तो ये सारी चीजें हो सकती है। दरापुरेड्डी बल्लेबाजी में तीसरे पे आया, बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करने के चांस है, तो दारापुरेड्डी भी काफी जरूरी प्लेयर रहेगा। एक्स दू प्लॉय जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर फोर पे आया, बॉलिंग से भी आपको एक ओवर से दो ओवर करेगा। अली परासर जो कि बल्लेबाजी में नंबर छह पे आया, मेनली बॉलर है, बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करेगा। एक ही बॉल बल्लेबाजी में खेला, वहां पे भी एक छक्का मार दिया।
इससे साफ क्लियर हो रहा है कि बल्लेबाजी में कोई इतना कमजोर नहीं। मैं आपको हमेशा से कहता हूं अली परासर कभी भी तेजी से रन भी बना सकता है, लेकिन मेनली बॉलर है, बॉलिंग से आपको शुरू के ओवर में बॉलिंग करेगा पहला और तीसरा ओवर। अब अगर मान लो कि एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है तो वहां पर आपको ध्यान रखना है कि अगर आप जीएल की टीम बना रहे हो और अगर एक्सपेरिमेंट हो रहा है तो वहां पे वी रविंद्रन को आप निकाल सकते हो। हो सकता है कि ये बल्लेबाजी में भी ना आए, बॉलिंग से भी एक भी ओवर ना करे, ये किया जा सकता है, है ना। हो ये भी सकता है कि एस रसिक बिन को कोई मौका ना दे, है ना। ये सारी चीजें की जा सकती हैं, तो ये सारी चीजों के ऊपर आपको ध्यान रख करके चलना है। यहां से एम फॉन्टेन पहले मैच में एक ही ओवर बॉल किया, बल्लेबाजी में दसवें ग्यारहवें नंबर करीब आया, अभी के लिए मैं लेकर के नहीं चलूंगा। एक घानी एक ही ओवर बॉल किया, जहां भी इसको दो विकेट मिल गया, बल्लेबाजी में आठवें नंबर पे आया। ये भी बल्लेबाज भी काफी अच्छा है, लेकिन बल्लेबाजी भी इतना नीचे आ रहा है क्योंकि हंगरी के पास इतने अच्छे बल्लेबाज जो हैं। यहां पर मैं अपना रिस्क लूंगा, यहां पर मैं अपना रिस्क लूंगा, कैसा रिस्क लूंगा ये आगे देखेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो तो उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी है, आसान है और एकदम फ्री है। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में अक्सर पिन किया हुआ मिल जाएगा, जहां पे मैं फ्री में अपनी फाइनल टीम भेजूंगा, जिस भी टीम से मैं खुद अपने पैसे लगाऊंगा। आगे आने वाले कल के भी कल के भी ECC T10 के पांच में से चार मैच करीब मैं कल के दिन में कवर करने वाला हूं, तो हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना बिल्कुल ही मत भूलना, क्योंकि ज्यादातर T10 के मैचेस की आपको यहाँ पे फाइनल टीम मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना, क्योंकि सारे T10 की जो वीडियोस होंगी वो आपको यहीं पर मिलने वाली हैं। बॉलिंग ऑप्शन है हंगरी की ओर से घानी ने एक ओवर किया, के वाहिद ने एक ओवर बॉल किया, जहां इसको एक विकेट भी मिल गया। तो ये दोनों प्लेयर्स ने एक एक ओवर बॉल कर रखा है। अब देखो कि हंगरी की ओर से मैं सबको कह रहा हूं एक एक ओवर किया, क्यों? इसने एक ओवर किया, इसने एक ओवर किया, है ना। यहां से अली परासर ने दो ओवर किया, एक ओवर रसिक बिन ने किया, एक्स दू प्लॉय ने शायद से दो ओवर पूरा किया हुआ है और ए दरापुरेद्दी ने भी दो ओवर पूरा किया हुआ है। तो यहां से एल दू प्लॉय ने भी दो ओवर पूरा किया हुआ है। तो ये जो मेन बॉलर्स पहले मैच से नजर आए, एल दू प्लॉय है, अली परासर है और उसके अलावा ये दोनों बॉलर जो कि एक एक ओवर बॉल कर रहे हैं, ये भी है जो कि एक ओवर कर रहा है। एक्स दू प्लॉय और ए दरापुरेद्दी का मिला करके तीन ओवर बॉल आपको देखने को मिला हुआ है, जिसमें एक ओवर दरापुरेद्दी ने किया, दो ओवर एक्स दू प्लॉय ने किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज कहूंगा, अगर हंगरी की टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना, अगर हंगरी की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो समझ जाना कि बल्लेबाजी में हंग तुर्की की टीम सौ रन भी नहीं बना पाएगी, सौ तो छोड़ो सत्तर रन के करीब बना पाएगी। और अगर सत्तर रन ही सिर्फ बना रही है ना तो हंगरी की टीम चार से पांच ओवर में ये मैच खत्म करके ले जाएगी या फिर तीन से चार ओवर में। हो ये सकता है कि हंगरी के एक ही विकेट गिरे या फिर वो भी ना गिरे। तो ये चीज को आपको पूरा ध्यान दे करके चलना है। एम तुर्कमैन बल्लेबाजी में सेवन नंबर पे आया, सात बॉल पे ग्यारह रन बनाया, बॉलिंग से भी एक ओवर से दो ओवर इसको मिलना चाहिए। अभी मैं लेकर के नहीं चल रहा हूँ। जी अल्ता तुर्की की टीम ओर से कप्तानी किया हुआ है, बल्लेबाजी में आठवें नंबर करीब आएगा, बॉलिंग से आपको एक ओवर से दो ओवर कर सकता है। मेनली मैं बॉलिंग में एक घानी को लेकर के चलूंगा। के वाहिद को पहले मैच एक ही ओवर मिला हुआ, अगर हंगरी की टीम पहले बॉल कर रही है वहां पे आप के वाहिद को भी लेकर के चल सकते हो। एम इल्माज ने पहले मैच में एक भी ओवर किया नहीं, क्योंकि सामने वाली टीम चार ओवर में ही मैच खत्म करके ले गई, जिसमें सिर्फ दो बॉलर का यूज किया गया। पहले बॉलर का नाम था यहाँ से एम ओज तुर्क हुआ और दूसरे बॉलर का नाम यहाँ से आपको देखने को मिला था अली तुर्कमैन। ये दोनों बॉलर ने ही पहले मैच में चार ओवर पूरा फेंक दिया। तो ये चीज के ऊपर ध्यान दे करके चलना कि ये दोनों को आपको लेकर के चलने की कोशिश करना। उसके लिए आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से तो सीधे सीधे एम भाईजी को ही लेकर के चलेंगे, क्योंकि आपके मैच में अगर एक्सपेरिमेंट किया जाएगा तो भाईजी को बल्लेबाजी में ऊपर भेजा जा सकता है, यानी कि ओपनर रोमियो नाथ का रिकॉर्ड भी बिल्कुल सही नहीं है, बल्लेबाजी में भी पांचवें पे आएगा, ज्यादा किसी काम का है नहीं। यहां पर अगर किसी को लेना कमाना है एम अतुल्ला ओपनर आएगा। दी अकबर को एक्सपेरिमेंट करके कभी भी मौका मिल सकता है। यहां से अली तुर्कमैन को आपको लेकर के चलने की कोशिश करना है। अली तुर्कमैन बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीजें करेगा। उसके लेने के लिए आपको एक काम करना होगा कि के वाहिद को ना लेकर के अली तुर्कमैन को लेकर के चल सकते हो और इस तरीके की टीम लगा करके अपने पैसे लगा सकते हो। अभी के लिए मैं सोच ये रहा हूं जिसमें मैं कैप लेकर के अभी के लिए चल रहा हूं, एल्दू प्लॉय को वीसीएस रसिक बिन को लेकर के चल रहा हूं। इसमें एक दो चेंज ये कर सकते हो कि अगर आपको लग रहा है कि एल्दू प्लॉय को मौका ही नहीं मिलेगा, जो कि हो सकता है, तो वहां पर आप थोड़े से चेंज कर सकते हो। दरा पुरेदी को क्या वीसी बना सकते हो। उसके अलावा आप यहां से अगर आपको लग रहा है कि भाईजी ओपनर आएगा तो इसको क्या वीसी बना सकते हो, एक्स दू प्लॉय को क्या वीसी बना करके चल सकते हो। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। फाइनल टीम जो भी होगी वह टॉस होने के बाद ईसीएन के जब ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर बल्लेबाजी क्रम आएगा, उसके बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आगे आने वाली वीडियोस का आपको सबसे पहले यहीं पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा।